आज का वीडियो हिस्ट्री का chapter 2 ऐतिहासिक स्रोत से है, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, बीते हुए युगों की घटनाओं का संबंध में जानकारी देने वाले स्रोतों को क्या कहा जाता था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऐतिहासिक स्रोत। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साहित्यिक स्रोत की तुलना में पुरातात्विक स्रोत अधिक प्रमाणित होते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं question number three. Question number three में लिखा हुआ है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऋग्वेद। चौथा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ श्रुति ग्रंथ का अंग नहीं माना जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पुराण। पुराण को हम लोग श्रुति ग्रंथ का अंग नहीं माना जाता है। Question number five, question number five में लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ यह दावा करता है जो उस ग्रंथ में है वह विश्व में है और जो उस ग्रंथ में नहीं है वह विश्व में अलभ्य है। ठीक है, अलभ्य है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, महाभारत में। ठीक है, आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा हुआ है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है। आपको बताना है किसका है त्रिपिटक धर्म ग्रंथ। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बौद्धों का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन लिखा हुआ है, जातक किसका ग्रंथ है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बौद्ध। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट लिखा हुआ है, मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नागसेन। ठीक है, आइए देखते हैं question number nine. Question number nine लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेले के प्रिंस से की जा सकती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कौटिल्य के अर्थशास्त्र को। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में। क्वेश्चन नंबर टेन लिखा हुआ है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजनीतिक नीतियाँ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह लिखा हुआ है, कल्हण की पुस्तक का नाम क्या है? इसको आप बताइए, कल्हण की पुस्तक का क्या नाम है? उसका नाम है Rajatarangini, option number D. Question number twelve में आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लिखा हुआ है, अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाणिनि के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में है, महाभाष्य के रचनाकार का नाम है। महाभाष्य के रचनाकार का नाम है पतंजलि, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी।
क्वेश्चन नंबर 14 में है, कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्र नाटक का गायक था। इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Agnimitra. Question number 15 में लिखा हुआ है, हर्षचरित किसके द्वारा लिखी गई थी? इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Banabhatta. Question number 16 लिखा हुआ है, विक्रमांचरित के रचनाकार का नाम है। इसके नाम क्या है? इसका नाम है Bilhana, option number B. Question number 17 लिखा हुआ है, चंदबरदाई द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है। चंदबरदाई द्वारा रचित ग्रंथ का नाम क्या है? पृथ्वी राजो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकार नहीं थे? नहीं थे आपको बताना है, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Herodotus. Question number 19 में लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए मेगस्थनीज ने। क्वेश्चन नंबर 20 में लिखा हुआ है, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इसका नाम क्या था? इंडिका, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 लिखा हुआ है, जियोग्राफिया का रचना किसने की? ठीक है, जियोग्राफिया की रचना किसने की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्ट्रोबो ने। क्वेश्चन नंबर 22 लिखा हुआ है, पिलनी की पुस्तक का नाम है। पिलनी के पुस्तक का क्या नाम है आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Naturalis Historia, ठीक है, नेचुरलिस हिस्टोरिया पिलनी के पुस्तक का नाम है। क्वेश्चन नंबर 23 लिखा हुआ है, Periplus of Erythraean Sea, Periplus of Erythraean Sea की रचना किसने की है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी अज्ञातनामा यूनानी लेखक ने। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 24 से। क्वेश्चन नंबर 24 लिखा हुआ है, फाह्यान कहाँ का निवासी था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाह्यान कहाँ का निवासी था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चीन का निवासी था। क्वेश्चन नंबर 25 है, फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया सवाल है। इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन है सॉरी ऑप्शन नंबर डी चंद्रगुप्त द्वितीय। क्वेश्चन नंबर 26 लिखा हुआ है, हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हेनसांग, ठीक है। आइए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 से। क्वेश्चन नंबर 27 लिखा हुआ है, 19वीं सदी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने किस साम्राज्य को रूहमा कहकर संबोधित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Pala. Question number 28 में लिखा हुआ है, अल-बेरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? अल-बेरूनी के बारे में पूछा जा रहा है किसके शासनकाल में क्या था? इतिहासकार था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Mahmud Ghaznavi के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 29 लिखा हुआ है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मोरक्को से।
क्वेश्चन नंबर थर्टी लिखा हुआ है, दक्षिण अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन लिखा हुआ है, फारस के सुल्तान मिर्जा शाहरुख के राजपूत सॉरी राजदूत राजपूत नहीं राजदूत अब्दुल रज्जाक ने किस विजयनगर सम्राट के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देवराय द्वितीय के समय। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू लिखा हुआ है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई थी? बहुत ही जरूरी क्वेश्चन है और इसका सही आंसर हो जाएगा 1861 में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री लिखा सॉरी थर्टी थ्री लिखा हुआ है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Alexander Cunningham को। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर लिखा हुआ है, निम्नलिखित विद्वानों में हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? ये आप आसानी से बता सकते हैं कि इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Dayaram Sahni. Question number thirty five में लिखा हुआ है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई ऑप्शन नंबर बी 1921 में। आइए देखते हैं question number thirty six. Question number thirty six लिखा हुआ है, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है उसका नाम बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Dayaram Sahni और Rakhal Das Banerjee. Question number twenty sorry thirty seven में आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या लिखा हुआ है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, sir John Marshall. Question number thirty eight में आते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स क्या है? ये आजकल भी बहुत चर्चा में है न्यूमिस्मेटिक्स, तो आपको बताना है क्या है। इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्कों व धातुओं के अध्ययन को क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग थर्टी नाइन में, थर्टी नाइन नंबर लिखा हुआ है, एशिया माइनर स्थित बोगाज कोई का महत्व इसलिए है कि, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वहाँ से जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र व नासत्य का उल्लेख मिलता है। और आज के वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप बताएं। इसका सही आंसर हो जाएगा जेम्स प्रिंसेप। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, जल्द ही पार्ट टू आएगा, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।